नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग दो बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड ज़बरदस्त दो motor का कंपैरिजन करेंगे जो कि आपके सामने है, ठीक है। बहुत बड़ा साइज का दो motor है, एक है 24 वोल्ट का 250 वाट का गियर नॉर्मल motor और एक है 24 वोल्ट 250 वाट का सेम motor का गियर वर्जन, ठीक है। ये दोनों motor बहुत बहुत ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि ये दोनों motor electric cycle में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। आप लोग कोई भी यूट्यूब पे electric cycle का वीडियो देख लो, ठीक है, जहाँ पे इस नॉर्मल देसी साइकिल को electric cycle में कन्वर्ट किया जा रहा है, उसमें आपको ये दो motor देखने को मिल जाएगा। एक motor विद गियर के साथ आता है, एक motor विदाउट गियर के साथ आता है। आप में से बहुत सारे लोग इस बारे में कन्फ्यूजन में हो कि भैया ये दोनों में से कौन सा motor वाला kit चाहिए। देखिए ये इसका पूरा kit आता है एक, जहाँ पे आपका एक्सेलेरेशन, थ्रॉटल, ब्रेक सब कुछ मिलता है, इसका भी एक पूरा kit आता है। मगर इस वीडियो में देखिए kit में जो अंतर होता है वो मेनली ये दोनों motor का होता है, ठीक है। किसी किसी kit में ये motor रहता है तो किसी kit में ये motor रहता है। तो आप में से ये कन्फ्यूजन ज़रूर होगा कि इस दोनों में से कौन सा वाला motor इस्तेमाल करना चाहिए, कौन सा motor का kit सबसे बेटर होता है, क्योंकि kit में और कोई डिफरेंस नहीं होता, सिर्फ ये motor का होता है। तो अभी इस वीडियो में हम लोग ये बात क्लियर करेंगे कि कौन सा motor किस काम के लिए सबसे बेस्ट होगा, क्योंकि दोनों motor ही आपके electric cycle में यूज़ होते हैं, मगर टॉप स्पीड और टॉर्क या पावर अलग-अलग मिलेगा। तो पहले तो देखिए ये जो motor है दोस्तों, ये 24 वोल्ट का motor है, 250 वाट वाला motor है। ये motor भी 24 वोल्ट का है, 250 वाट का है। पावर रेटिंग के हिसाब से दोनों motor लगभग 95% सेम है। डिफरेंस क्या है देखिए, इस motor में आपको ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला इसका गियर बॉक्स है, ठीक है, ये वाला हिस्सा इसका गियर बॉक्स है, जहाँ पे इसमें गियर बॉक्स नहीं है। ये पूरा एक रॉ motor है जिसका आरपीएम आपका इधर से जो मेंशन किया है अप्रॉक्स 3300 आरपीएम के करीब आउटपुट में आपको मिल जाता है, ठीक है। ये आउटपुट से आपको 3300 आरपीएम मिल जाएगा, मगर इसमें गियर बॉक्स है जिसमें 10% गियर रिडक्शन होता है और आपको आउटपुट में मिलेगा 330 आरपीएम, ठीक है। और ये टाइट होता है तो इसको हाथ से घुमाना भी दिक्कत वाली बात है, ये लूज होता है तो इसे हाथ से इजीली घुमा सकते हो। तो डिफरेंस आपको समझ में आया, इस पर मिल रहा है 3300 आरपीएम आउटपुट में, इस पर 330 आरपीएम आउटपुट में। ये विद गियर वाला है, ये गियर छोड़ के है, बाकी सब सेम है। सिर्फ इस motor पे जो क्लैंप होता है वो इस इधर पे फिटिंग होता है, अलग से क्लैंप आता है। इस motor का क्लैंप नीचे दिया हुआ रहता है डायरेक्ट वेल्डिंग करके, और इसमें ऐसे दो होल होता है क्लैंप के लिए। अभी दोस्तों बात करेंगे कि ये दोनों motor का स्पेसिफिकेशन कैसा होता है, कैसा साउंड आता है, ये सब कुछ के बारे में बात करेंगे। आरपीएम आपको डायरेक्ट इन हैंड दिखा देंगे कि आरपीएम कितना है, हम लोगों का आरपीएम मीटर से कितना करंट लेता है वो भी दिखा देंगे। उसके बाद आखिर में बात करेंगे कि कौन सा motor आपके लिए सही होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले तो देखिए हम लोग इस दोनों motor को इस, इस्तेमाल करेंगे 24 वोल्ट 5 एम्पियर का एक डीसी एडाप्टर। इसके मदद से हम लोग इस दोनों motor को टेस्ट करेंगे, मगर एक्चुअल ओरिजिनल पर्पस में जब electric cycle यूज करेंगे ऑब्वियसली आपको एक बैटरी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। टेस्टिंग पर्पस के लिए एक एडाप्टर से हम लोग का काम बन जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं ये वाला motor को पावर देता हूँ जो कि नॉन गियर वाला है।
देख सकते हैं आप, मैं इसका साउंड आपको सुना, सुना देता हूँ। और ये motor को चलिए अभी पावर देते हैं। तो दोस्तों ये रहा दोनों motor का कैसे रनिंग होता है उसके बारे में। चलिए अभी ये दोनों motor का हम लोग मेज़र करेंगे करंट एंड डायरेक्ट आपको दिखा देंगे कि एक्चुअल में मल्टीमीटर में क्या करंट का रीडिंग आता है ये दोनों motor का। तो मैंने देखिए 10 एम्पेयर पे इसको सेट किया है और 10 एम्पेयर प्रोब में मल्टीमीटर को मैंने कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो अभी पहले मैं देखिए इस motor का टेस्ट करता हूँ। पॉजिटिव को मैंने कनेक्ट किया इधर पे, चलिए देखते हैं। तो जैसे कि आप मल्टीमीटर पे देख सकते हैं इसका जो करंट स्टेबल हो गया अभी, अभी देख सकते हो 900 मिली एम्प्स के करीब इसका कंजम्पशन है या 0.9 एम्प्स, ठीक है। 900 मिली एम्प्स कभी कभी एक एम्पियर भी रीच कर रहा है। इसका भी देखेंगे स्टार्टिंग करंट कितना आता है एक झटके में, दो एम्पियर, टू एम्पियर तक, तो करीब 2.84, तो करीब 3 एम्पियर तक इसका जो है पीक करंट जा रहा है, ठीक है। मतलब कि स्टार्टिंग का जो पीक करंट होता है। अभी सेम चीज़ करते चलिए इस motor के साथ। तो दोस्तों इसका भी देखिए नो लोड करंट आपका करीब एट हंड्रेड, मगर, मगर इससे थोड़ा सा कम हुआ। इसका 900 के पॉइंट नाइन टू ऐसा आ रहा था, इसका पॉइंट एट सिक्स आ रहा है, मतलब एट हंड्रेड फिफ्टी मिली एम्प्स के करीब। और इसका भी स्टार्टिंग करंट देखते कितना आता है, साढ़े तीन एम्प्स। इसका स्टार्टिंग करंट दोस्तों ज़्यादा है और दोस्तों ज़्यादा होना भी चाहिए क्योंकि इधर पे ये motor एकदम फ्रीली रोटेट कर रहा है, जहाँ पे ये motor पे गियर बॉक्स का एक ऑब्स्टेकल आ रहा है, तो इसका स्टार्टिंग करंट थोड़ा सा ज़्यादा होना भी चाहिए, ठीक है। तो अभी हम लोग मेजर करेंगे इसका आरपीएम। डायरेक्ट आपको दोस्तों आरपीएम मीटर पे दिखा देंगे कि कितना आउटपुट आरपीएम मिलता है। ये जो टैकोमीटर मैं इस्तेमाल करो इसका मॉडल नंबर है D T two two three four C plus. तो पहले मैं इस motor को कनेक्ट करूँगा।
तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी जो आरपीएम आ रहा है three thousand two hundred forty four, मतलब 3300 के करीब। तो इसका जो आरपीएम जैसे कि हम लोगों ने बात किया था 3300 के करीब इसका आरपीएम है। तो अभी इसका आरपीएम दोस्तों हम लोग चेक करेंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो अभी जो आरपीएम आ रहा है 332, मतलब 330 के आसपास। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसका आरपीएम 330 के आसपास है, इसका आरपीएम 3300 के आसपास है। तो अभी तो इसका देखिए दोनों का हो गया। अभी दोनों का अगर साइज की बात करेंगे तो देखिए सेम बॉडी का साइज है पूरा, ठीक है। सिर्फ इसमें गियर बॉक्स नहीं है, इसमें वो गियर बॉक्स है। बाकी दोस्तों कोई अलग से और कोई डिफरेंस नहीं है दोनों में। फिर भी दोस्तों मैं आप लोगों को दोनों का डायमीटर बता देता हूँ ताकि कोई भी अगर जगह पे आप इसको इस्तेमाल करें तो आपके लिए ईजी हो। इसका देखिए 78.5 mm, इसका थोड़ा सा इससे बस ज़्यादा है गियर बॉक्स के कारण 84, 85.5 mm, ठीक है। इसका अगर डायमीटर की बात किया जाए तो लगभग वो आ जाता है आपका 101 mm का। इसका भी अगर डायमीटर की बात किया जाए तो सेम है दोस्तों 101.5 mm का, ठीक है। और इसका बस एक्स्ट्रा जो आता है ये गियर बॉक्स आता है दोस्तों, जिसका लेंथ आपका 81.6 mm का होता है। अभी दोस्तों इंपॉर्टेंट बात जो आता है वो होता है कि ये दोनों में से कौन सा किस काम के लिए इस्तेमाल होता है। ये साइकिल अगर आप बनाएंगे तो आप कौन सा यूज़ करना बेटर पसंद करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों देखिए एकदम सिंपल है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ। ये जो motor है, ये जो स्प्रोकेट है, इस स्प्रोकेट के साथ डायरेक्ट आपका साइकिल का जो पीछे का व्हील है उसका जो स्प्रोकेट है, चेन स्प्रोकेट वाला जो स्प्रोकेट है, वो इसके साथ डायरेक्ट कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। आपके साइकिल का पीछे का स्प्रोकेट इसके साथ डायरेक्ट कनेक्शन हो जाता है। तो इससे आपको 25 किलोमीटर तक का टॉप स्पीड मैक्सिमम मिल सकता है, 25 किलोमीटर पर आवर का टॉप स्पीड इस motor से, गियर वाला motor से आपको मिल जाएगा। इसका लोड कैरिंग कैपेसिटी डेढ़ सौ के जी तक होता है, मगर आप दो पर्सन भी अगर 80 के जी का होगा तब भी ये लोड आपको ले लेता है, इसका टॉर्क ज़्यादा होता है। सेम अगर मैं इसकी बात करूँ, ये थोड़ा सा कस्टमाइज हुए है, ठीक है। सपोज कैसा मैं बताता हूँ, इसका जो स्प्रोकेट है ना, इसको इसमें आप वेल्डिंग करके साइज बड़ा साइज छोटा साइज का स्प्रोकेट लगा सकते हो। ज़्यादातर क्या देखेंगे आप, कोई भी YouTube Video के देखेंगे तो ये वाला motor को क्या करता है, आप जहाँ पे पैडलिंग करते हो वो जो स्प्रोकेट है वो बड़ा साइज का, उसके साथ ये motor को स्पोक चेन से कनेक्ट कर देता है। सब जगह आप जगह जगह जहाँ पे YouTube Video देखेंगे देखेंगे कि पैडलिंग का जो बड़ा साइज का स्पोकेट है उसके साथ ये motor कनेक्ट करता है। तो इस motor से आपको बहुत ज़्यादा हाई स्पीड मिल जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा कस्टमाइज, इसके ऊपर भी आप स्पोकेट लगा सकते हो एंड कस्टमाइज किया जा सकता है इसको। मगर इसका मेन काम है कि आपको हाई स्पीड देना, जिससे आपको 35 एंड इन केस अगर अच्छे से आप कनेक्ट करेंगे तो 40 किलोमीटर तक का हाई टॉप स्पीड मिल जाएगा इससे आपको, ठीक है। मगर एक इंसान पे आपको मिलेगा। इधर पे जैसे कि आप दो इंसान कैरी कर सकते हो, डेढ़ सौ के जी तक लोड है इसका दोस्तों। जैसे कि गियर बॉक्स नहीं है तो उतना के जी का लोड नहीं होता है इसका। एक पर्सन एक पर्सन का कि मैक्सिमम आपका 80 से 90 के जी तक की लोड ये मैक्सिमम ले सकता है, ठीक है। तो मेन डिफरेंस आपका क्या आता है कि ये motor का आपका टॉप स्पीड कम होता है, लोड कैरिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होता है। इस motor का टॉप स्पीड ज़्यादा होता है, लोड कैरिंग कैपेसिटी कम होता है। ये गया मेन दो डिफरेंस। सेकेंड है, इसको आपको रियर व्हील के साथ चेन से कनेक्ट करना पड़ेगा। इसको आपको आपका जो पैडलिंग का वाला जो बड़ा साइज का स्पोकेट रहता है उसके साथ इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। इस motor से आपको 25 किलोमीटर तक की मैक्सिमम स्पीड मिल सकता है। इससे आपको 35 टू 40 किलोमीटर तक का मैक्सिमम स्पीड मिल सकता है। मगर इसका लिमिट मैक्सिमम एक इंसान है मैक्सिमम 70-75 के जी तक ही हो जाता है। मैक्सिमम अगर इनकेस हार्ड हुआ तो 90 के जी तक, मगर उससे स्पीड थोड़ा सा रिड्यूस 35 किलोमीटर आपको मिल सकता है। इसमें आपको दो इंसान एक साथ बैठ सकता है, डेढ़ सौ के जी तक का लोड ये लेने में सक्षम है, दो इंसान बैठ के इजीली जा सकता है। और अगर आप मुझे पूछेंगे कि भाई इसमें कौन सा सबसे बेस्ट है, तो भैया बेस्ट तो ये वाला है। सब जगह आप इसको इस्तेमाल किया करने के लिए देख सकते हो, क्योंकि देखिए साइकिल होगा तो दो इंसान तो बैठेगा ही, तो लोड उठाना ज़रूरी है। और साइकिल में कोई 35-40 किलोमीटर स्पीड उतना ज़्यादा मांगता भी नहीं है, तो उसके लिए ये वाला motor बेस्ट है। और अगर आप सिंगल ही साइकिल में आना जाना आपका लगा हुआ है एंड आपको थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत है, ज़्यादा फास्ट आपको जाना है, तो ये motor आपके लिए भैया बेस्ट है। तो भाई आज के वीडियो में इतना ही बस। तो आपको ये मेन दो motor का डिफरेंस है समझ में आ गया होगा, किस काम के लिए कौन सा motor चाहिए वो भी समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बस आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, बहुत जल्द मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए।